नमस्कार, आज इस Video में हम विशेष लेखन स्वरूप और प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। और ये जो पाठ है ये कक्षा बारहवीं का पाठ है, जिसमें हम विशेष लेखन के बारे में पढ़ेंगे। हम ये जानेंगे कि विशेष लेखन है क्या, बीट क्या है, विशेष लेखन की भाषा और शैली क्या होनी चाहिए, विशेष लेखन के क्षेत्र क्या है और कैसे हासिल करें विशेष लेखन को लिखने की विशेषज्ञता। तो अभिव्यक्ति और माध्यम का ये जो अध्याय है ये पांचवा अध्याय है और इससे पहले के चार अध्याय भी जो है मैंने अपने चैनल पर जो है अपलोड किए हैं, आप वहां जाकर उन्हें देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक अवेलेबल है, आप वहां से जाकर उन बाकी के चैप्टर्स को देख सकते हैं। और आगे फ्यूचर में मैं इसके और भी जो चैप्टर्स हैं अभिव्यक्ति और माध्यम के, वो सारे मैं अपलोड करती जाऊंगी। ये टॉपिक जो है बहुत ईजी है, अगर आप चैप Video को एंड तक देखते हैं, एंड तक बने रहते हैं, तो आप इजीली इस चैप्टर को समझ पाएंगे। तो हम बिना किसी देरी के इस पाठ की ओर बढ़ते हैं। और सबसे पहले यही कहूँगी कि Video को Like, Comment व Share ज़रूर कीजिए। इससे क्या होता है, चैनल को बूस्ट मिलता है, इंगेजमेंट बनी रहती है। आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये जो विशेष लेखन है, हम देखेंगे कि जो मैक्सिमम न्यूज़पेपर्स होते हैं अखबारों में, हम खेल, अर्थ व्यापार, सिनेमा या मनोरंजन के अलग अलग पृष्ठ हम देखते हैं। न्यूज़पेपर तो सबने देखा होगा, चाहे किसी की हैबिट हो या ना हो। तो हम वहाँ देखते हैं सबका एक एक सेक्शन में सबका एक एक कॉलम बना हुआ होता है कि एक पेज पर जो होते हैं स्पोर्ट्स की न्यूज़ होती है, कहीं पे एंटरटेनमेंट की होती है, कहीं सिनेमा की होती है, तो अलग अलग पृष्ठ सबके डिसाइडेड होते हैं। तो इनमें छपने वाली खबरें, फीचर या आलेख कुछ अलग तरह से लिखे जाते हैं और इन सब में कुछ ना कुछ कॉलम्स होते हैं, कहीं फीचर होती है, कहीं खबरें होते हैं, कहीं आलेख होते हैं, तो इनमें अलग अलग तरह से लिखे जाते हैं। इनकी भाषा और शैली दोनों ही अलग होती है। किसी समाचार पत्र या पत्रिका को संपूर्ण बनाने के लिए उसमें विभिन्न विषयों और क्षेत्रों के बारे में घटने वाली घटनाओं, समस्याओं, मुद्दों की जानकारी नियमित रूप से देनी चाहिए। जैसे कि आ, ऐसा नहीं है कि अगर मान लीजिए हम किसी फ़ोन की एडवर्टीज़मेंट कर रहे हैं तो उस तरह के टेक्निकल वर्ड्स वहाँ पर तकनीकी शब्दों का प्रयोग होगा, और अगर हम खेल की न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो खेल से संबंधित जो शब्द है उनका वहाँ प्रयोग होता है। तो इस तरीके से सबका जो तरीका होता है, वो भाषा जो होती है, शैली जो होती है लिखने की, वो सबकी अलग अलग होती है। और समाचार पत्र या कोई भी मैगज़ीन है उसको पूरा बनाने के लिए उसमें बहुत से विषयों और क्षेत्रों के बारे में घटने वाली जो इंसिडेंट्स हैं, जो मुद्दे हैं, जो समस्याएं हैं, उनको नियमित रूप से जो वहाँ पर होता है उन सेक्शंस में उनको प्रिंट किया जाता है, छापा जाता है। अब विशेष लेखन से क्या होता है कि समाचार पत्र में विविधता आती है। विशेष लेखन हम इससे ही जान पा रहे होंगे, लेखन का मतलब होता है लिखना, विशेष यानी एक अलग कुछ इम्पॉर्टेंट विशेष तरीके से जो लिखा आता है। तो इससे क्या होता है, न्यूज़पेपर में जो होती है बहुत ज़्यादा कंटेंट आ जाता है, विविधता आ जाती है, और दूसरी ओर उसका कलेवर जो होता है वो व्यापक हो जाता है, काफ़ी वो बड़ा हो जाता है। वास्तव में जो पाठक है अपनी व्यापक रुचियों के कारण, यानी उसकी जो इंटरेस्ट है उसके कारण साहित्य, विज्ञान, खेल, सिनेमा आदि विविध क्षेत्रों से जुड़ी जो खबरें हैं वो पढ़ना चाहता है। इसलिए समाचार पत्रों में विशेष लेखन के माध्यम से निरंतर और विशेष जानकारी देना भी आवश्यक होता है। जैसे मान लीजिए कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, एक फैमिली में फोर मेंबर्स है, किसी को स्पोर्ट्स की न्यूज़ पढ़ना अच्छा लगता है, किसी को कोई पॉलिटिक्स की न्यूज़ पढ़ना अच्छा लगता है, किसी को ये इंडस्ट्री की मूवीज़ वगैरह के सेक्शन को पढ़ना अच्छा लगता है, तो सबका अलग-अलग इंटरेस्ट है। तो उससे क्या होता है कि सबकी रुचि को ध्यान में रखते हुए समाचार पत्रों में विशेष लेखन को शामिल किया जाता है और उससे जो निरंतर और जो विशेष जानकारी देना होता है वो आवश्यक वहाँ पर उसको मेंशन कर दिया जाता है। तो विशेष लेखन का यहाँ पर ये काम होता है। अब सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्या है विशेष लेखन। पहला हमारा जो पॉइंट है, पहला हमारा जो प्रश्न है, सबसे पहले हमें ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि विशेष लेखन है क्या। तो विशेष लेखन का अर्थ है किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन। यानी कोई न्यूज़ है, ठीक है, तो उसके ऊपर कोई नॉर्मल सी न्यूज़ ना लिखकर उसके ऊपर प्रॉपर फोकस करके, प्रॉपर उसके ऊपर ध्यान देकर और उसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है और क्या-क्या डिटेल जो भी सब कुछ उसके बारे में इकट्ठा करके एक सामान्य लेखन से हटकर, एक नॉर्मल लेखन से हटकर उसको अच्छे से प्रेजेंट करना, अच्छे से उसके बारे में बताना। अधिकांश समाचार पत्रों पत्रिकाओं के अलावा टीवी और रेडियो चैनलों में भी विशेष लेखन के लिए अलग डेस्क होता है। अब डेस्क के बारे में जानेंगे कि उस डेस्क पर काम करने वाले पत्रकारों का समूह भी अलग होता है, ग्रुप भी जो होता है अलग होता है, ठीक है। जैसे समाचार पत्रों और अन्य माध्यमों में बिजनेस यानी कारोबार और व्यापार का अलग-अलग डेस्क होता है। इसी तरह खेल की खबरों और फीचर के लिए खेल डेस्क अलग होता है। तो सबके अलग-अलग डेस्क हैं। मान लीजिए किसी डेस्क पे है आ, खेल की न्यूज़ का काम चल रहा है और वहीं पर कोई बिजनेस की न्यूज़ का भी काम करने लग जाए, तो सब कुछ बहुत मिक्स मैच हो जाएगा, गड़बड़ भी हो सकती है। तो सबके अलग-अलग डेस्क होते हैं। फॉर एग्जांपल स्कूल का एक उदाहरण ले लेते हैं। मान लीजिए आपकी कोई टीचर है, आपको इंग्लिश पढ़ा रही है और वो किसी दिन किसी वजह से वो एबसेंट हो गई है और आपको इंग्लिश और लैंग्वेज जो है वो ईज़िली कोई भी पढ़ा लेता है, लेकिन जिस सब्जेक्ट में जिस टीचर को जो महारत हासिल है वो वही कर सकती है। तो कोई और टीचर आकर अगर उसको एक्सप्लेन करे तो आपको वो उतना अच्छे से समझ नहीं आएगा जो आपकी लैंग्वेज टीचर आपको समझा पाएगी। तो उसी तरीके से डेस्क का काम भी होता है कि सबके अलग-अलग डेस्क होते हैं और सबको अलग-अलग उन पर अपना काम करना होता है। और इन डेस्कों पर काम करने वाले उप संपादकों और संवाददाताओं से अपेक्षा की जाती है। और जो इन डेस्क पर काम करने वाले जो संपादक है, उप संपादक है और जो संवाददाता है, उनसे उम्मीद की जाती है कि संबंधित विषय या क्षेत्र में उनकी विशेषज्ञता होगी और जिस टॉपिक पर वो न्यूज़ लिख रहे हैं और उसके बारे में विशेष लेखन लिख रहे हैं उनमें उसकी जो है विशेषज्ञता होगी, यानी उनको महारत हासिल होगी, वो उस चीज़ को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। अब जो खबरें भी है कई तरह की होती है, राजनीतिक, आर्थिक, अपराध, खेल, फिल्म, कृषि, कानून, विज्ञान या किसी भी और विषय से जुड़ी हुई। तो संवाददाताओं के बीच काम का विभाजन, यानी जैसे कि हमने खबरों के बारे में जानी, खबरें कई तरह की होती है, ठीक है, या और भी किसी टॉपिक से, तो संवाददाताओं के बीच काम का विभाजन आमतौर पर उनकी इंटरेस्ट और ज्ञान को ध्यान में रखते हुए किया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, आपने टेंथ पास आउट कर लिया, अब आपको जो है स्ट्रीम्स डिवाइड की, ह्यूमैनिटीज़, कॉमर्स और साइंस। अब आपका इंटरेस्ट जो है ह्यूमैनिटी में है, लेकिन आपके पेरेंट्स आपको फोर्सफुली, आपके टीचर्स आपको फोर्सफुली आपके मार्क्स और आपकी ग्रेडिंग को देखकर आपको कॉमर्स में डालना चाह रहे हैं कि बच्चा जो है कोप अप कर लेगा। जब तक आपका किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, जब तक आपकी किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं है, आपको उस चीज़ का ज्ञान तो चलो आप पढ़ोगे तो आपको ज्ञान हासिल होगा, तो आप उसको नहीं कर सकते। तो यहाँ पर भी जो संवाददाताओं का जो विभाजन होता है, जो काम उनको डिवाइड किया जाता है, वो इस तौर पर ही किया जाता है कि उनका किसी काम में, खेल में इंटरेस्ट है, राजनीति में इंटरेस्ट है, अपराध में इंटरेस्ट है, गेम्स में इंटरेस्ट है, मूवीज़ में इंटरेस्ट है, तो उस आधार पर उनका जो है विभाजन किया जाता है, उनको उस चीज़ की कितनी नॉलेज है। मीडिया की भाषा में इसे बीट कहते हैं और जो मीडिया की भाषा होती है इसमें इसको बीट कहते हैं। एक संवाददाता की बीट अगर अपराध है, यानी एक जो संवाददाता है जो न्यूज़ कवरेज कर रहा है और उसकी जो बीट है, यानी उसको जो एक तरीके से हम कह सकते हैं महारत हासिल है, जो विशेषज्ञता उसको हासिल है, वो अपराध है, वो अपराध से जुड़ी खबरों को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता है, तो उसका अर्थ यह है कि उसका कार्यक्षेत्र अपने शहर या क्षेत्र में घटने वाली आपराधिक घटनाओं की रिपोर्टिंग करना है। ये जो सारा हम पढ़ रहे हैं ना छात्रों, ये कुछ भी बाहर से एक्सप्लेन नहीं किया जा रहा है, ये सबका बुक का ही है। बस बुक से इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं, जो बुक से आपको इम्पॉर्टेंट आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, वहाँ पर ये नोट्स मैंने बनाकर आपको मैं समझा रही हूँ। तो कुछ भी अलग से बाहर से कुछ भी नहीं है, सारा बुक का ही है। मेन मेन चीज़ों को मैंने एज अ नोट्स यहाँ पर रेडी करके आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि अगर उसका अपराध में ज़्यादा इंटरेस्ट है, अगर उसकी बीट है, तो वो अपने शहर और क्षेत्र की घटने वाली घटनाओं की रिपोर्टिंग करेगा और अखबार की ओर से वह इनकी रिपोर्टिंग के लिए जिम्मेदार और जवाबदेह जवाबदेह भी होगा। विशेष लेखन के लिए किसी व्यक्ति यानी संवाददाता को उसी क्षेत्र विशेष से संबंधित लेखन कार्य सौंपा जाता है। और विशेष लेखन का भी यही है कि जो संवाददाता है जिसमें उसको महारत हासिल है, उसी विशेष क्षेत्र से संबंधित उसको जो है कार्य दिया जाता है जिससे उसकी रुचि होती है। इसके अलावा उसे विषय संबंधी गहरी जानकारी होती है, यानी जिस भी टॉपिक पर वो लिख रहा है उसको उसकी नॉलेज होती है। जैसे खेल जगत की जानकारी एवं रुचि रखने वाले को खेल बीट मिल जाता है।
विशेष लेखन केवल बीट रिपोर्टिंग ना होकर उससे भी आगे एक तरह की विशेषीकृत रिपोर्टिंग है। और ये जो विशेष रिपोर्टिंग है यानी जो विशेष लेखन है, ये सिर्फ बीट रिपोर्टिंग नहीं है, ये उससे भी कहीं ज़्यादा बढ़कर है। इसको और अच्छे से क्यों, क्या, कैसे, कब, कहाँ हुआ और भी ज़्यादा इसको एक्सप्लेन करना है, तो यही विशेषीकृत रिपोर्टिंग है, जिसमें न सिर्फ उस विषय की गहरी जानकारी होनी चाहिए बल्कि उसकी रिपोर्टिंग से संबंधित जो उसकी भाषा शैली पर भी उसका पूर्ण अधिकार होना चाहिए। यानी ऐसे शब्दों का उसको प्रयोग करना चाहिए जो उसके लिए अप्रोप्रिएट हो और पाठकों को भी इजीली समझ आ सके। ठीक है, तो उसको हर तरह की नॉलेज उस टॉपिक से और अपनी जिस भी फील्ड में वो है उसको होनी चाहिए। तो होपफुली अभी तक आपको जो ये चैप्टर है क्लियर होगा। आगे हम जानेंगे बीट रिपोर्टिंग के लिए तैयारी। फिर भी किसी तरह का डाउट हो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट ज़रूर कीजिए। फिर भी मैं बहुत ईजी वे में आपको समझा रही हूँ, आप चाहो तो अपने खुद के नोट्स भी रेडी कर सकते हो और वीडियो पॉज कर करके भी आप इनको देख सकते हो। अगला है बीट रिपोर्टिंग के लिए तैयारी। अब क्या करते हैं जब बीट रिपोर्टिंग है, जो बीट रिपोर्टिंग मैंने आपको समझा दिया है कि किसी फील्ड में वो एक्सपर्ट है तो उसके लिए वो तैयारी किस तरीके से करता है। तो सामान्य बीट रिपोर्टिंग के लिए भी एक पत्रकार को बहुत तैयारी करनी पड़ती है। एक उदाहरण ले लेते हैं कि जो पत्रकार राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं या किसी खास राजनीतिक पार्टी को कवर करते हैं, उन्हें पता होना चाहिए कि उस पार्टी का इतिहास क्या है, उसमें समय समय पर क्या हुआ है, आज क्या चल रहा है, पार्टी के सिद्धांत या नीतियाँ क्या हैं, उनके पदाधिकारी कौन-कौन हैं और उनकी पृष्ठभूमि क्या है, बाकी पार्टियों से उस पार्टी के रिश्ते कैसे हैं और उन पे आपस में क्या फ़र्क है, उनकी अधिवेशनों में क्या-क्या होता रहा है, उस पार्टी की कमियाँ और खूबियाँ क्या हैं, आदि आदि। यानी उसको सिर्फ उस पार्टी के बारे में नहीं पता होना चाहिए, उस पार्टी का इतिहास भी उसको मालूम होना चाहिए, इतिहास में क्या-क्या घटित हुआ, अभी क्या लेटेस्ट चल रहा है, आगे क्या उनके प्लान्स हैं, उनके उनके जो नियम क्या है, उनके प्रिंसिपल्स क्या है, उनके सिद्धांत क्या है और दूसरी पार्टी के साथ उनके संबंध कैसे हैं, किस किस तरीके से उन्होंने जो है, तो उनको पूरी नॉलेज होनी चाहिए। यानी जो अभी लेटेस्ट घट रहा है उसको कवर कर लिया, नहीं, बीट रिपोर्टिंग के लिए इन सब चीज़ों का होना अत्यंत आवश्यक है। पत्रकार को उस पार्टी के भीतर गहराई तक अपने संपर्क बनाने चाहिए और खबर हासिल करने के नए-नए स्रोत विकसित करने चाहिए। तो आप बहुत सी मूवीज़ में भी देखते हैं कि जो एक पत्रकार वगैरह होते हैं किस तरीके से चीज़ों को फेस करते हैं, किस तरीके के उनके जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं। ठीक है, किसी भी स्रोत या सूत्र पर आंख मूंद कर भरोसा नहीं करना चाहिए, यानी खुद को भी एक बार उन चीज़ों को जो आपको नॉलेज मिली है, जो आपको डेटा मिला, उसको भी एक बार आप खुद भी कंफर्म कीजिए कि क्या ये चीज़ सही है। और जानकारी की पुष्टि कई अन्य स्रोतों के जरिए भी करनी चाहिए, यानी आंख मूंद करके ट्रस्ट नहीं करना चाहिए अगर आपको किसी ने कोई इन्फॉर्मेशन दी है, तभी वह उस बारे में विशेषज्ञता हासिल कर सकता है और उसकी रिपोर्ट या खबर विश्वसनीय मानी जा सकती है। अब अगला हम पढ़ेंगे बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग में अंतर क्या है। ठीक है, अभी तक बीट रिपोर्टिंग पढ़ रहे थे, विशेषीकृत रिपोर्टिंग भी पढ़ रहे थे, लेकिन इसके डिफरेंस को हमने नहीं जाना था। तो इसके डिफरेंस को जान लेते हैं कि इनका सबसे बड़ा अंतर यही है कि अपनी बीट रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता में उस क्षेत्र के बारे में जानकारी और दिलचस्पी का होना पर्याप्त है। यानी इनफ है कि वो बीट रिपोर्टिंग अगर करना चाहता है तो जिस क्षेत्र के बारे में उस करना चाहता है उसकी उसको प्रॉपर नॉलेज हो, उसका इंटरेस्ट हो, इतना काफ़ी है। इसके अलावा एक बीट रिपोर्टर को आमतौर पर अपनी बिट से जुड़ी सामान्य खबरें ही लिखनी होती है, उसको सिर्फ नॉर्मल खबरें लिखनी होती है, उसको ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं होती। ये कहाँ होता है? बीट रिपोर्टिंग में। लेकिन जो विशेषीकृत रिपोर्टिंग है उसका मतलब यही है कि आप सामान्य खबरों से आगे बढ़कर, यानी एक, हम एक तरीके से इनके बीच के नंबर्स के थ्रू हम कह सकते हैं, अगर बीट रिपोर्टिंग एक है तो विशेषीकृत जो है दो है, ठीक है, थोड़ा सा उससे बड़ा है। तो सामान्य खबरों से आगे बढ़कर उस विशेष क्षेत्र या विषय से जुड़ी घटनाओं, मुद्दों और समस्याओं का बारीकी से विश्लेषण करें और पाठकों के लिए उसका अर्थ स्पष्ट करने की जो कोशिश करें। जैसे कई ऐसा होता है ना, लोग न्यूज़पेपर वगैरह नहीं पढ़ते या किसी न्यूज़ को स्किप कर देते हैं, तो कई बार कोई न्यूज़ आई है उनको उसकी हिस्ट्री नहीं पता, लेकिन वो आगे की न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो उनको कुछ अगला पिछला समझ नहीं आ रहा, हो क्या रहा है, क्यों हो रहा है। तो विशेषीकृत रिपोर्टिंग ही वही है कि उस न्यूज़ का पूरा ब्यौरा जो है वो प्रस्तुत करे। लेकिन बीट रिपोर्टिंग में जो लेटेस्ट हो रहा है और जो भी उसको नॉलेज है बीट रिपोर्टर को, वो उसके अकॉर्डिंग उसको पेश कर देता है। तो ये बिट विशेषीकृत रिपोर्टिंग का काम भी यही है कि जो पाठक वर्ग है वो अपनी न्यूज़ को और उसके अर्थ को उनके सामने स्पष्ट करें। विशेष लेखन के अंतर्गत रिपोर्टिंग के अलावा उस विषय, अब हम विशेष लेखन की बात करें कि रिपोर्टिंग के अलावा उस विषय या क्षेत्र विशेष पर फीचर, टिप्पणी, साक्षात्कार, लेख, समीक्षा और स्तंभ लेखन भी आता है। यानी विशेष लेखन जो कर रहे हैं और जो रिपोर्टर हैं, इसके अलावा जो होता है ये सब फीचर, टिप्पणी, यानी जो इंटरव्यूज होते हैं, कोई लेख हुआ, किसी की समीक्षा हो गई, जो स्तंभ लेखन है, ये सब चीज़ें भी उसके अंतर्गत आता आ जाती हैं। इस तरह का विशेष लेखन समाचार पत्र या पत्रिका में काम करने वाले पत्रकार से लेकर फ्रीलांस पत्रकार या लेखन तक सभी कर सकते हैं। कई आप देखते हैं बहुत बड़े फेमस ऑथर्स होते हैं जो न्यूज़पेपर के लिए प्रॉपर नहीं लिखते, लेकिन वो उनकी जो है फीचर्स आते रहते हैं, स्तंभ आते रहते हैं, आर्टिकल्स आते रहते हैं, क्योंकि उनका इंटरेस्ट है किसी टॉपिक को लेकर। तो जो फ्रीलांस है, जो कभी-कभी लिखते हैं, जो उस न्यूज़पेपर के साथ परमानेंट नहीं जुड़े हुए हैं, तो वो भी अपना जो है फ्रीलांस के थ्रू ये काम कर सकते हैं। शर्त यह है कि विशेष लेखन के इच्छुक पत्रकार या स्वतंत्र लेखक को उस विषय में निपुण होना चाहिए और जो भी वो लिख रहा है उसको उस विषय में जिस भी टॉपिक पे वो लिख रहा है उसके बारे में उसको पूरी जानकारी होनी चाहिए। मतलब यह है कि किसी भी क्षेत्र पर विशेष लेखन करने के लिए ज़रूरी है कि उस क्षेत्र के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पता हो। यहाँ देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात ही यही है कि आप किसी चीज़ के बारे में लिख रहे हैं तो आपको नॉलेज होनी चाहिए। अगर मैं आपको हिंदी पढ़ा रही हूँ तो मुझे हिंदी नहीं आती होगी। हिंदी का मतलब सिर्फ ये नहीं है बोलना लिखना, ये तो देखिए हमारी मदर टंग है, ये हम सुनते आ रहे हैं, हम बोलते आ रहे हैं, तो हम बोल ही लेंगे, हम कर ही लेंगे। लेकिन जो चीज़ों का जो व्याकरणिक परिचय देना है, चीज़ों को समझाना है, चीज़ों को एक्सप्लेन करना है, मैं hindi teacher हूँ, मैं कर सकती हूँ, मैथ्स की टीचर मैथ्स कर सकती हूँ, जब तक आपका आपके सब्जेक्ट में इंटरेस्ट नहीं है या आपकी फील्ड में इंटरेस्ट नहीं है, आपको नॉलेज नहीं है, तो आप उस चीज़ को नहीं कर सकते। तो इन सभी का कंक्लूजन यही है, बार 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 यही चीज़ हमारे पास आ रही है कि आपको अपनी चीज़ों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पता हो, उसकी ताज़ी से ताज़ी सूचना आपके पास हो, ठीक है, और आप उसके बारे में लगातार पढ़ते हो, जानकारी और तथ्य इकट्ठे करते हो और उस क्षेत्र से जुड़े लोगों से लगातार मिलते रहते हो। तो आपको अपडेट होना बहुत ज़रूरी है। इसका मतलब यही है कि आपको अपडेट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये ना हो कि आप पिछड़ जाएं, आप पुरानी बातों को पकड़कर बैठे रहें, आज क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है, आगे क्या हो सकता है या हो रहा है या होने वाला है, ठीक है, तो आपको उन चीज़ों के बारे में भी पता होना चाहिए। इस तरह अखबारों और पत्रिकाओं में किसी खास विषय पर लेख या स्तंभ लिखने वाले कई बार पेशेवर पत्रकार ना होकर उस विषय के जानकार या विशेषज्ञ होते हैं। एक तरीके से फ्रीलांस हम उनको कह सकते हैं, ठीक है, जो अभी हमने ऊपर बात की थी, जैसे रक्षा विज्ञान, विदेश नीति, कृषि, ऐसे किसी क्षेत्र में कई वर्षों से काम कर रहा कोई प्रोफेशनल इसके बारे में बेहतर तरीके से लिख सकता है, क्योंकि उसके पास क्षेत्र का वर्षों का अनुभव होता है और वह इसकी बारीकियां समझता है और उसके बाद विश्लेषण करने की क्षमता होती है। यानी इसका मतलब ये है, मान लीजिए कोई पुलिस में था और अब वो रिटायर हो चुका है, तो अब वैसे उसने पुलिस में जॉब की है तो उसको उस चीज़ों की सारी नॉलेज है, तो वो अपना कोई भी स्तंभ, फीचर या कुछ भी वो लेख लिखना चाहता है उस विषय पर वो अपना न्यूज़पेपर में दे सकता है, क्योंकि उसको उन चीज़ों की प्रॉपर जानकारी है, वो अप टू डेट रहता है और वो लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता है। हो सकता है उसके लिखने की शैली जो है सामान्य पत्रकारों की तरह ना हो, क्योंकि उसने कोई मास मीडिया या जर्नलिज्म का कोई कोर्स तो किया ना हो, तो उनकी जैसी हो सकता है उसकी भाषा ना हो, लेकिन जो जानकारी है, जो उसको पूरी जानकारी है और जो उसकी अंतर्दृष्टि है, जो उसकी दूर तक देखने की और जो उसको बारीकी से सब चीज़ के बारे में पता है, उसका जो लेखन है पाठकों के लिए लाभदायक होता है। यानी हमें सिर्फ जानकारी पे उस, अगर वो फ्रीलांस कर रहा है तो जानकारी पे फोकस किया गया, अगर उसकी शैली में कुछ थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव होता है तो उसको इग्नोर किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर हम खेलों में हर्ष भोगले, जयदेव सिंह या नरोत्तम पुरी का नाम ले सकते हैं, कपिल देव का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। कपिल देव सब लोग जानते हो, तो कपिल देव अगर क्रिकेट के बारे में कुछ लिखते हैं, न्यूज़पेपर में वो काम नहीं करते, लेकिन उनका इंटरेस्ट है और वो न्यूज़ क्रिकेट के बारे में कुछ अपना विचार देना चाहते हैं, प्रस्तुत करना चाहते हैं, कोई टिप्पणी करनी चाहते हैं तो वो दे सकते हैं, क्योंकि वो इस चीज़ में, इस फील्ड में काम कर चुके हैं। वे पिछले चालीस सालों से हॉकी से लेकर क्रिकेट तक और ओलंपिक से लेकर एशियाई खेलों तक की कमेंट्री कर रहे हैं। यहाँ पर ये हॉकी प्लेयर की बात हो रही है, मैंने आपको एक क्रिकेट प्लेयर का उदाहरण देकर समझाया। आगे हम बढ़ते हैं विशेष लेखन की भाषा और शैली। अब ऑब्वियस है, देखिए सारा टॉपिक बहुत ईजी है, यहाँ पे फोकस किया जा रहा है इंटरेस्ट और नॉलेज, ठीक है, जब तक आपको इंटरेस्ट नहीं है, नॉलेज नहीं है, आप कुछ नहीं कर सकते, चाहे आप पढ़ाई क्यों ना कर रहे हो, ठीक है। साथ ही साथ विशेष लेखन की भाषा, ऑब्वियस सी बात है, भाषा इजी होनी चाहिए, पाठकों को समझ आनी चाहिए, जिस तरह का न्यूज़ लिख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग भाषा होनी चाहिए, उस शैली होनी चाहिए। तो इसको भी हम एक बार देख लेते हैं। विशेष लेखन का संबंध जिस विषयों और क्षेत्रों से है उनमें से अधिकांश क्षेत्र तकनीकी रूप से जटिल हैं, ठीक है, और उनसे जुड़ी जो घटनाएं, जो मुद्दों को समझ पाना आम पाठकों के लिए कठिन होता है, इसलिए उन क्षेत्रों में विशेष लेखन की ज़रूरत पड़ती है जिससे पाठकों को समझने में मुश्किल ना हो। कई न्यूज़ होते हैं बहुत टेक्निकल वर्ड्स होते हैं, जैसे बिजनेस की कोई न्यूज़ है, कोई बिजनेसमैन है वो उसको समझ जाएगा, लेकिन कोई नॉर्मल व्यक्ति उसको नहीं समझ पा रहा। तो विशेष लेखन के माध्यम से ऐसी सरल भाषा में उसका जो होता है उसको लिखा जाता है कि जो नॉर्मल पाठक है वो भी उसको ईजिली समझ सके, उसको कोई परेशानी ना हो। विशेष लेखन की भाषा और शैली कई मामलों में सामान्य लेखन से अलग होती है। उनके बीच सबसे बुनियादी फ़र्क यह होता है कि हर क्षेत्र विशेष की अपनी विशेष तकनीक शब्दावली होती है। सबके लिए खेल के लिए खेल से संबंधित रिलेटेड शब्द होते हैं और मूवी से रिलेटेड मूवी के अपने टेक्निकल वर्ड्स होते हैं, तो सबकी अपनी एक डिक्शनरी होती है जो उस विषय पर लिखते हुए आपके लेखन में आती है। देख उदाहरण देख लेते हैं कि जैसे कारोबार पर विशेष लेखन करते हुए आपको इसमें इस्तेमाल होने वाली शब्दावली से परिचित होना चाहिए। ऑब्वियस ही बात है, मैंने उदाहरण दिया। साथ ही साथ जो शब्दावली आप प्रयोग कर रहे हैं वो पाठकों को भी समझ आनी चाहिए ताकि उनको समझने में कोई दिक्कत ना हो। एक उदाहरण और देख लेते हैं, जैसे सोने में भारी उछाल, चांदी लुढ़की या आवक बढ़ने से लाल मिर्च की कड़वाहट घटी या शेयर बाजार में पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़े, सेंसेक्स आसमान पर आदि के अलावा खेलों में भी भारत और पाकिस्तान को चार विकेट से पीटा, चैंपियन कप में मलेशिया ने जर्मनी के आगे घुटने टेके आदि शीर्षक सहज ही ध्यान खींचते हैं। ऑब्वियस है, देखिए जैसे सोने चांदी के बिजनेस से रिलेटेड बात हो रही है तो कैसे कैसे शब्दों का प्रयोग है, मतलब पूरा पूरा सेंटेंस नहीं है लेकिन छोटे छोटे शब्दों के माध्यम से, छोटे छोटे सेंटेंसेस के माध्यम से, मुहावरों के माध्यम से चीज़ों को समझाने की कोशिश की गई है। अब सबसे पहले हम ये जान लेते हैं जो विशेष लेखन है इसकी कोई निश्चित कोई शैली ऐसी नहीं है कि इसके लिए प्रॉपर यही टेक्निक अपनाई जाए, ठीक है। लेकिन अगर हम अपने बीट से जुड़ा कोई समाचार लिख रहे हैं तो उसकी शैली उल्टा पिरामिड शैली हो जाएगी। उल्टा पिरामिड शैली जो हमारी पुरानी वीडियोस में मैंने आपको एक्सप्लेन कर रखा है, वहाँ जाकर उसको देख सकते हैं। उल्टा पिरामिड आप जानते ही हैं, आप जैसे ट्रायंगल होता है उसको अगर हम उल्टा कर दे तो पहले ज़्यादा फिर कम फिर कम फिर कम, तो इस तरीके से पिरामिड शैली होगी। लेकिन अगर आप समाचार फीचर लिख रहे हैं तो उसकी शैली जो है कथात्मक हो यानी एक्सप्लेनेशन वाली हो जाएगी। इसी तरह अगर आप कमेंट कर रहे हैं, टिप्पणी कर रहे हैं तो इसकी शुरुआत भी फीचर की तरह ही हो सकती है। सबसे पहले ये जो सारी चीज़ें आ रही हैं ना, आपको पता होनी चाहिए उल्टा पिरामिड शैली क्या है, तो आप पुरानी वीडियोज़ में जाकर भी इन चीज़ों को जाकर समझ सकते हैं। और अगर आपने पढ़ रखा है तो बहुत ईजीली आप इन चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। जैसे हम किसी केस स्टडी से शुरुआत कर सकते हैं, उसे किसी खबर से जोड़कर, यानी न्यूज़ पेज के ज़रिए भी शुरू किया जा सकता है। इसमें पुराने संदर्भों को आज के संदर्भ में जोड़कर पेश करने की जो है संभावना होती है। अब अगला है विशेष लेखन के क्षेत्र क्या क्या है। तो विशेष लेखन के जो टॉपिक्स है, जो क्षेत्र है वो है कारोबार और व्यापार, खेल, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कृषि, विदेश, रक्षा, पर्यावरण, शिक्षा, स्वास्थ्य, फिल्म, मनोरंजन, अपराध, सामाजिक मुद्दे, कानून आदि। यानी इन सभी विषयों पर जो है विशेष लेखन किया जाता है। और समाचार पत्रों और दूसरे माध्यमों में खेल, कारोबार, सिनेमा, मनोरंजन, फैशन, स्वास्थ्य, विज्ञान, पर्यावरण, शिक्षा, जीवन शैली और रहन सहन जैसे विषयों को आजकल विशेष लेखन के लिहाज से ज़्यादा महत्व जो है मिल रहा है। इसके अलावा रक्षा, विदेश नीति, राष्ट्रीय सुरक्षा और विधि जैसे क्षेत्रों में विशेषीकृत रिपोर्टिंग को प्राथमिकता दी जा रही है। ठीक है, तो आगे हम बढ़ते हैं, कैसे हासिल करें विशेषज्ञता। यानी अगर हम विशेष लेखन करना चाहते हैं तो किस तरीके से जो है हम विशेषज्ञता यानी उसमें हम महारत हासिल कर सकते हैं। तो इसके कुछ नियम हैं, वो इस तरीके से हैं कि अगर आप जिस भी विषय में विशेषज्ञता हासिल करना चाहते हैं तो उसमें आपकी सबसे पहले इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद प्लस टू और स्नातक यानी ग्रेजुएशन पर उसी या उससे जुड़े विषय पर पढ़ाई करें। यानी ट्वेल्थ करने के बाद ग्रेजुएशन में या ग्रेजुएशन के बाद उससे जुड़े जो भी टॉपिक्स हैं उन पर पढ़ाई करें। अपनी रुचि के विषय में पत्रकारीय विशेषज्ञता हासिल करने के लिए उन विषयों से संबंधित पुस्तकें खूब पढ़नी चाहिए। यानी यानी जो किताबों में जो सिलेबस में मिला हमें सिर्फ वही पढ़ना है, हमें एक्स्ट्रा भी पढ़ना चाहिए, अप टू डेट रहना चाहिए। विशेष लेखन के क्षेत्र में सक्रिय लोगों के लिए, सक्रिय यानी जो एक्टिव लोग हैं, खुद को अपडेट रखना बेहद ज़रूरी होता है। इसके लिए इस विषय से जुड़ी खबरों खबरों और रिपोर्टिंग की कटिंग करके फाइल बनानी चाहिए। यानी एक प्रोजेक्ट जो आप लोगों को मिलेगा या आप खुद के इंटरेस्ट पर भी जो है वो कर सकते हैं। उस विषय के प्रोफेशनल विशेषज्ञों के लेख और विश्लेषणों की कटिंग से सहज कर रखनी चाहिए। एक तरह से उस विषय में जितनी संभव हो संदर्भ सामग्री जुटा कर रखनी चाहिए। उस विषय का शब्दकोश और इंसाइक्लोपीडिया भी आपके पास होनी चाहिए। इंसाइक्लोपीडिया यानी प्रॉपर नॉलेज, उसकी हिस्ट्री तक आपको मालूम होनी चाहिए जिसके बारे में आप सीख रहे हैं। विषय विशेष से जुड़े सरकारी और गैर सरकारी संगठनों और संस्थाओं की सूची, उनकी वेबसाइट का पता, टेलीफोन नंबर, उनके काम करने वाले विशेषज्ञों के नाम और फ़ोन नंबर आपकी डायरी में रहना चाहिए। तो इस तरीके से आपको ये सब चीज़ें, ये तो एक कॉमन सी बात है। आपको अगर आप स्कूल में भी पढ़ रहे हो तो आपको बेसिक चीज़ें, आप तो चलो स्कूल लेवल पे आपको ऑल सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, लेकिन आप किसी चीज़ में महारत हासिल करना चाह रहे हो, मास्टर्स कर रहे हो या कोई एक प्रॉपर कोर्स कर रहे हो, तो आपको उस कोर्स से रिलेटेड अप टू डेट रहना अत्यंत ज़रूरी है। अब जो है विशेष लेखन की शब्दावली के ऊपर बात करते हैं। दो उदाहरण मैं दे रही हूँ, एक कारोबार और खेल। जब हम कारोबार की बात कर रहे हैं, हमने ऊपर भी वो उदाहरण पढ़े थे, और खेल की जो बात करें किस तरीके के शब्दों का प्रयोग होता है, आप उदाहरण डेस्कटॉप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कारोबार की जब न्यूज़ हो रही है तो किस किस तरह के शब्दों का प्रयोग हो रहा है कि सोने में भारी उछाल, चांदी लुढ़की, आवक बढ़ने से लाल मिर्च की कड़वाहट घटी, शेयर बाजार ने पिछले साल रिकॉर्ड तोड़े, जो सेंसेक्स है आसमान पर। और खेल से संबंधित भारत ने पाकिस्तान को चार विकेट से पीटा, चैंपियन कप में मलेशिया ने जर्मनी के आगे घुटने टेके। तो जब भी अलग तरह की अलग फील्ड की न्यूज़ आती है तो उनकी जो शब्दावली है वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाती है। विशेष लेखन के कुछ चुने हुए क्षेत्र हैं जिसमें से है जैसे कारोबार और व्यापार। विशेष लेखन के कुछ चुने हुए क्षेत्र हमने ऊपर डिस्कस कर लिए थे, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो बहुत ज़्यादा जिन पर जो है विशेष लेखन किया जाता है वो है कारोबार और व्यापार। समाचार पत्रों में कारोबार और व्यापार से जुड़ी खबरों के लिए अलग से एक पृष्ठ होता है, ये सबको मालूम है। अखबारों में आर्थिक खबरों के दो पृष्ठ प्रकाशित होते हैं। यह कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि समाचार पत्र में आर्थिक और खेल का पृष्ठ ना हो तो संपूर्ण समाचार पत्र नहीं माना जाएगा। ऑब्वियस है, जब हम लास्ट में भी देखते हैं न्यूज़पेपर, कोई भी न्यूज़पेपर उठा लीजिए, मैक्सिमम जो होता है लास्ट में जो गेम्स होती है वो सारी गेम से रिलेटेड न्यूज़ होती है। और अगर ये दो ही सेक्शंस अगर ना हो, खेल का और कारोबार और व्यापार का, तो न्यूज़पेपर जो है इनकम्प्लीट माना जाएगा। इसका कारण यह है कि अर्थ यानी धन पर हर आदमी जीवन का मूल आधार है, यानी वो हर कोई बिजनेसमैन, मतलब ज़्यादातर लोग बिजनेसमैन है, हर कोई पैसे से रिलेटेड क्या न्यूज़ है, तो जीवन का जो आधार ही है वो धन ही है। तो हमारे रोज़मर्रा के जीवन में जो पैसा है वो खास महत्व रखता है। हम बाज़ार से कुछ खरीदते हैं, बैंक में जमा पैसे कराते हैं, बचत करते हैं, किसी कारोबार के बारे में बनाते हैं, कुछ ऐसा कुछ सोचते हैं, करते हैं जिसमें आर्थिक फ़ायदे, नफ़ा नुकसान आदि की बात होती है, तो इन खबरों को कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ा हुआ माना जाता है। यही कारण है कि कारोबार, व्यापार और जगत से जुड़ी खबरों में काफ़ी पाठकों की जो होती है रुचि होती है, क्योंकि सेविंग्स हर कोई करना चाहता है, पैसा हर कोई कमाना चाहता है, हर कोई इंस्टेंट अर्निंग करना चाहता है, हर कोई अपने पैसे को डबल करना चाहता है, तो मैक्सिमम जो पाठक वर्ग होता है वो इससे जुड़ा हुआ होता है। आर्थिक मामलों में पत्रकारिता सामान्य पत्रकारिता की तुलना में जो है काफ़ी जटिल होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आम लोगों को इसकी शब्दावली के बारे में या इसके मतलब के बारे में ठीक से पता नहीं होता। उसे आम लोगों की समझ में आने लायक कैसे बनाया जाए, यह आर्थिक मामलों के पत्रकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती होती है। और फॉर एग्जांपल हम सेंसेक्स की बात करें या बड़ी-बड़ी ये जो शेयर मार्केट होते हैं, ये हर कोई नहीं समझ सकता। जो इस चीज़ में घुसा हुआ है, जो जानता है, जो करता है, जो इन्वेस्टमेंट करता है, जो काम करता है, उसको पता है। हम जैसे लोग उनको नहीं पता शेयर मार्केट है क्या, क्या क्या है, निफ्टी क्या है, कैसे इन्वेस्टमेंट की जाती है, ट्रेडिंग क्या है, तो हम नहीं समझ सकते। तो इसमें जो पत्रकार का सबसे बड़ा काम यही होता है कि पत्रकारों के लायक इसको बनाया जाए ताकि पाठक इसको ईजीली समझ सके। लेकिन इसके साथ ही आर्थिक खबरों का एक ऐसा पाठक वर्ग भी है जिस क्षेत्र से जुड़ा होने के कारण उसके बारे में बहुत जानता है। एक है जो बिल्कुल नहीं जानता और एक ऐसा है जो बहुत ज़्यादा जानता है।
एक आर्थिक पत्रकार को इन दोनों तरह के पाठकों की ज़रूरत को पूरा करना होता है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा जानता है और जो बिल्कुल नहीं जानता। इसलिए आर्थिक मामलों पर विशेष लेखन करते हुए इस बात का हमेशा ध्यान रखा जाना चाहिए कि वह किस वर्ग के पाठक के लिए लिखा जा रहा है। अब आप डेस्कटॉप पे कुछ उदाहरण भी दे देख रहे होंगे कि किस तरीके के शब्दों का यहाँ पर प्रयोग हुआ है, ठीक है। आगे हम खेल का देखते हैं कि खेल का क्षेत्र ऐसा है जिसमें अधिकांश लोगों की रुचि होती है और क्रिकेट में तो ज़्यादातर की है। तो खेल हर आदमी के जीवन में नई ऊर्जा का संचार करता है। बचपन से ही हमारी विभिन्न खेलों में जो है रुचि होती है और हम में से अधिकांश के भीतर एक खिलाड़ी ज़रूर होता है। जीवन की भागदौड़ और दूसरी जिम्मेदारियों की वजह से वह खिलाड़ी बेशक कहीं दब जाता है, लेकिन खेलों में दिलचस्पी बनी रहती है। इसलिए हम देखते हैं कि क्रिकेट हो या हॉकी, टेनिस हो या फुटबॉल, ओलंपिक हो या एशियाई खेल, ये सब उत्सव बन जाते हैं। कई खेल तो देश की संस्कृति में रच बस जाते हैं और इसलिए उन खेलों के बारे में पढ़ने वालों और उसे देखने वालों की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है। तो एक नॉर्मल सा यहाँ पर जो है बोला गया कि खेल के साथ जो है बचपन सबका होता है, सबने कोई ना कोई गेम खेला होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का जो इंटरेस्ट होता है वो काफ़ी समय तक बना रहता है। अब हम देखते हैं कि, कि अखबारों और दूसरे माध्यमों में खेलों को बहुत अधिक महत्व मिलता है। सभी समाचार पत्रों में खेल के एक या दो पृष्ठ होते हैं। आप न्यूज़ में भी देख लीजिए, जिन दिनों आईपीएल चल रहे हो, क्रिकेट चल रहे हो, ट्वेंटी ट्वेंटी चल रहे हो, सारी जगह वही छाया रहता है। कोई टीवी भी या रेडियो बुलेटिन खेलों के खबर के बिना पूरा ही नहीं होता। यही नहीं, समाचार माध्यमों में खेलों का महत्व लगातार बढ़ता जा रहा है। समाचार पत्रों और पत्रिकाओं में खेलों पर विशेष लेखन, खेल विशेषांक और खेल परिशिष्ट प्रकाशित हो रहे हैं। इसी तरह टीवी और रेडियो पर खेलों के विशेष कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। अगला देखते हैं पत्र पत्रिकाओं में खेल संबंधी लेखन के लिए आवश्यक बातें। यानी जब खेल संबंधी जो बातें होती हैं, क्या-क्या ज़रूरी होती हैं कि लिखने वाला उस खेल विशेष की तकनीक, उसके नियम, उसकी बारीकी और उससे जुड़ी अन्य बातों से परिचित होना चाहिए। जैसे उदाहरण ले लेते हैं कि क्रिकेट का कोई न्यूज़ लिख रहा है तो उसको क्रिकेट से संबंधित शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, कैसे कैसे शब्दों का प्रयोग होता है, क्या क्या होता है, कैसे खेला जाता है, ठीक है, तो उसको उस बारे में जानकारी होनी चाहिए। उस खेल विशेष के बारे में हमारी जानकारी और समझदारी का स्तर ऊंचा होना चाहिए। उस खेल में बनने वाले रिकॉर्ड्स या कीर्तिमानों के बारे में पता होना चाहिए, यानी उसकी हिस्ट्री भी पता होनी चाहिए। तथ्य और पुराने रिकॉर्ड्स को तो अब इंटरनेट पर भी ढूंढा जा सकता है, यानी अब हमें जो प्रूफ है, जो तथ्य है, उसको इकट्ठा करने में भी ज़्यादा परेशानी नहीं है, इंटरनेट पे सब अवेलेबल है। लेकिन खेल के नियम या उसकी बारीकियाँ किसी खिलाड़ी की तकनीक के बारे में जानना समझने के लिए इस बारे में अच्छा लिख या बोल सकते हैं। एक खेल पत्रकार को अपनी इन जानकारियों को दिलचस्प तरीके से पेश करना चाहिए, यानी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव तरीके से जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करे कि हम इस सेक्शन को क्यों पढ़े।
या कोई पाठक वर्ग इस सेक्शन को क्यों पढ़े। किसी मैच का, किसी खिलाड़ी विशेष के प्रदर्शन का, खेल की तकनीक का विश्लेषण खेल की हर तरह की रोमांचक होना चाहिए। विशेष लेखन की भाषा शैली में एक ऊर्जा, जोश, रोमांच और उत्साह दिखाना चाहिए। खेल की खबर या रिपोर्ट उल्टा पिरामिड शैली में शुरू होती है, लेकिन दूसरे पैराग्राफ से कथात्मक यानी घटनानुक्रम शैली में चली जाती है। खेल संबंधी लेखन के कुछ उदाहरण हमें नीचे दिए हुए हैं और इस तरीके से जो टॉपिक है आपका यहाँ समाप्त होता है। मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगी, अगर आपने Video देखी है प्लीज़ अपनी बुक को भी एक बार गो थ्रू ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये सब कुछ जो है बुक से ही आपको लिया गया है। यहाँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को आपको बताया गया है, लेकिन अगर आप अपनी बुक को भी एक बार गो थ्रू करते हैं तो आपको चैप्टर और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, आपकी रिवीजन भी हो जाएगी और आपको पार्ट जो है अच्छे से समझ आ जाएगा। आशा यही करती हूँ कि आपको ये पार्ट जो है आसानी से समझ आया होगा। दोबारा कहूँगी, फिर भी किसी तरह का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट ज़रूर कीजिए। Video अच्छा लगा हो तो Like, Comment व Share ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।